आपके दोस्त नायरा आज आपके लिए लेकर आई हूँ कि बच्चों को अकेले क्यों सोने देना चाहिए अक्सर माता पिता की मन में ये खयाल रहता है कि बच्चों को अपने साथ ही सुराना चाहिए ताकि रात को अगर उन्हें कोई जरूरत हो उन्हें पानी पीना हो या फिर अकेले टायरेट जाना हो तो उन्हें डरना रगी लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसा करके आप अपने बच्चों की आदत बिगार रहे हैं जी हाँ बच्चों को अकेले सोने देना चाहिए क्यों सोने देना चाहिए ये बाते अपनी इस वीडियो के जरी मैं आपको आज बताऊंगी टिप नमबर वन अपने आपको शांत करने की आदत जब भी बच्चे अकेले सोते हैं और नीद में आहर बढ़ा कर उठ जाते हैं तो ये उनके लिए सबसे अच्छा आप्शन रहता है अगर वो अकेले सोते हैं तो उन्हें अपने आपको शांत कराने की आदत पढ़ जाती है लेकिन वह बच्चे जो पेरिंस के साथ सोते हैं और अचानक नेंद से उठ जाते हैं उनके पेरिंस उन्हें अचानक से नेंद में वापस ले जाते हैं और उन्हें शांत कराते हैं पेरिंस के लिए ही काफी दुगदाई होता है जिसकी वज़े से बच्चे के आत्म विश्वास में भी काफी कमी आती है लेकिन मैं आपको इस सला देना चाहूंगी कि जब भी आप अपने बच्चों को अकेले सोने दे तो उनकी सुरक्षा को एक बार जरूर देख लें टिप नमबर थ्री है आतमे इता हाला कि माबाप को कई बार ऐसा लगता है कि जब उनके बच्चे उनसे अलग और अकेले सोते हैं तो उन्हें हमेशा ये फिल होता है कि कहीं हमारा बच्चा हमसे दूर ना हो जाए जो कि सही भी है अगर आप ऐसा होने दे रहे हैं तो ये काफी अच्छा है क्योंकि ऐसा करने से बच्चे का मनोबल बढ़ता है वो अपने आपको अकेले रहने की आदर डाल लेता है आपके ना होने पर भी घबराता नहीं है और नीद भी अच्छे तरीके से रे लेता है टिप नमबर फोर अपने आप से रिष्टे के लिए ज़दी आपका बच्चा आपके साथ ही सोता है तो आप पती पतनी एक साथ ट्राइम स्पेंड नहीं कर पाते होंगे इसलिए अगर आपका बेवी बहुत छोटा है तो उसे आप अपने साथ सुला सकते हैं लेकिन अगर वो छे मा से बड़ा है तो आप अपने बैट के साथ ही उसका बिस्तर लगा कर उसे उस पर सुला सकते है सो फ्रेंट्स देखा आप लेकि क्यों आपके बच्चे का अकेलिस होना जरूरी है इन सारे टिप्स को आजमाईए और अपने व्यूज को हमाई साथ शेर करिए मेरी ब्यूटी और हेलसे रिलेटीड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सबस्क्राइब कीजे तब तक मैं आपके दोस्त नायराब से इजादत लेती हूँ